नमस्कार, Competition Community के कॉम्प्रिहेंसिव Current Affairs Program में मैं पुखराज करता हूं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत। और अपने नए वीडियो में मैं क्या कर रहा हूं, तो 23 से लेकर 28 दिसंबर 2022 के current affairs जो है उसको प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से आप सभी को प्रॉपर्ली एनालिसिस करा दूंगा मैं। और जैसे कि आपको मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि मैं बहुत जल्द current affairs के लिए कुछ विशेष घोषणा करने वाला हूं, तो बने रहिए। इसी वीडियो में एक विशेष घोषणा है जिसका संबंध ना सिर्फ छत्तीसगढ़ के current affairs से है बल्कि छत्तीसगढ़ इकोनॉमिक सर्वे से भी है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आ गया क्या, एक खाली स्लाइड। अब खाली स्लाइड में कौन है, तो एक साहित्यकार, नाम है क्या, मतंग रविंद्र। क्या नाम है, मतंग रविंद्र। अब देखिए भाई इनकी रचनाएं क्या हैं, तो एम से साहित्यकार, ए एम से इनकी एक रचना, नाम है क्या, माता सेवा। माता सेवा, ठीक है भाई। अब हम लोग इनके महतारी कौन हरे, तो छत्तीसगढ़। तो अगला याद रखना छत्तीसगढ़ी व्याकरण, ठीक। तो मतंग रविंद्र, एम से माता सेवा, हमर माता कौन, छत्तीसगढ़, तो छत्तीसगढ़ी व्याकरण। अब तो माता है तो एक गुरु भी है हमारे, तो गुरु से याद रखना सदगुरु चालीसा, सदगुरु चालीसा। एक एक्स्ट्रा याद रखना क्या, रतन जोग। तो रतन जोत तो सब जानते छो, रतन जोग भी याद हो जाएगा। तो मतंग रविंद्र जो है वो साहित्यकार हैं। एम से मतंग, एम से माता सेवा, माता छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ महतारी, तो छत्तीसगढ़ ही व्याकरण। एक माता तो एक गुरु, सदगुरु चालीसा। और लास्ट में क्या याद रखना है, रतन जोग। चलिए आ जाते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर, जहां पर है वो घोषणा। देखिए काफी लंबे समय से ना बहुत सारे छात्र थोड़े से डेस्परेट हो जा रहे थे कि छत्तीसगढ़ जो है इसका current affairs और छत्तीसगढ़ का इकोनॉमिक सर्वे, इसको कम समय में पूरे के पूरे वर्ष का किस तरीके से हम लोग बेहतर से बेहतर तैयार कर सकें। तो हम लोग जैसे कि Competition Community का ट्रेडिशन रहा है, हर साल हम लोग क्या करते हैं, तो प्री के जस्ट पहले current affairs, तो current affairs और इकोनॉमिक सर्वे, कहाँ का इकोनॉमिक सर्वे, छत्तीसगढ़ का, इसका हम लोग फ्री लाइव क्लास लेकर आने वाले हैं। कहाँ पर, यूट्यूब पर, ठीक है। छत्तीसगढ़ का जो current affairs है, ये एक जन आदमी देख रहे होगे मेरे टाइप का दिखता है, तो ये बताने वाला है, यानी मैं ही बताऊंगा। और छत्तीसगढ़ जो है उसका इकोनॉमिक सर्वे, इसको प्रॉपर तरीके से डील कराएंगे हमारे इकोनॉमी के एक्सपर्ट आकाश सर। ठीक है, तो फ्री लाइव क्लास यूट्यूब पर रहेगी, सबके लिए फ्री है, सब लोग आकर इसका लाभ उठा सकते हैं। साल भर का छत्तीसगढ़ का current affairs मैं कवर कराऊंगा, मतलब पुखराज सर, और साल भर का सीजी इकोनॉमिक सर्वे कवर कराएंगे कौन? आकाश सर। अब शेड्यूल क्या रहेगा? आमतौर पर हमने क्या देखा है कि एक हम लोग क्या लेके आते थे, आ, मास्टर सेशन कह लो या मैराथन कह लो, जिसमें एक ही दिन में चीज़ों को हम लोग क्या करते थे, कवर कराते थे। तो इसको लेके छात्र कई बार कहते थे कि सर एक दिन में बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो हम लोग इस साल क्या किए हैं कि हम लोग अपने सेशन को चार भागों में बांट दिए हैं। तो ये जो सेशन है जो इस बार हम करा रहे हैं ये कैसा होने वाला है, तो ये वीकली होने वाला है। वीकली का मतलब हफ्ते में एक दिन छत्तीसगढ़ का current affairs का लाइव क्लास होगा और एक दिन छत्तीसगढ़ के इकोनॉमिक सर्वे का लाइव क्लास होगा। अब ये शेड्यूल चलेगा कैसे, तो हमने ऐसी चार क्लासेस रखी हैं जनवरी के महीने में। तो 9 जनवरी को डेट है छत्तीसगढ़ के current affairs के पहली क्लास का। समझ में आया? जो यूट्यूब पर क्या होगी लाइव, टाइमिंग क्या है, तो सभी क्लास का है दोपहर तीन बजे। टाइमिंग क्या है, तो है दोपहर तीन बजे सभी क्लासेस का, जितना भी शेड्यूल मैं बताऊंगा ना सब। तो नौ तारीख को, नौ तारीख को सीजी current affairs, उसी के अगले दिन दस तारीख को फिर से तीन बजे इकोनॉमिक सर्वे की पहली क्लास होगी। समझ गए? तो ये एक हफ्ते का नौ और दस, तो ये पूरा वीक जो है इसमें दो क्लास नौ और दस, और उसके बाद अगले वीक में हम आ जाएंगे। बीच में समय इसलिए दे रहे हैं ताकि उस वीक में हम जो पढ़ाए उन सारी चीजों को आप प्रॉपर्ली क्या कर सको, तैयार कर सको। तो उसके बाद क्या है, सोलह तारीख को अगले हफ्ते, मतलब दिन कौन सा होने वाला है, फिर से सोमवार। तो सोमवार सोलह तारीख को छत्तीसगढ़ के current affairs का दूसरा क्लास होगा। वैसे ही उसके अगले दिन सत्रह तारीख को तीन बजे ही इकोनॉमिक सर्वे का क्या होगा, दूसरा क्लास। समझ गए? उसके बाद तेईस तारीख को जो फिर से मंडे आएगा वो क्या होगा, छत्तीसगढ़ Current Affairs का तीसरा क्लास। और चौबीस तारीख को उसके अगले दिन इकोनॉमिक सर्वे का तीसरा क्लास। और वैसे ही तीस जनवरी को छत्तीसगढ़ Current Affairs का क्या होगा, चौथा और आखिरी क्लास। और इकतीस जनवरी 2023 इकोनॉमिक सर्वे जो है उसका चौथा और अंतिम क्लास। मतलब क्या हुआ, छत्तीसगढ़ Current Affairs के चार लाइव क्लासेस आपको मिले, नौ तारीख को, सोलह तारीख को, तेईस तारीख को, तीस तारीख को। कितने बजे? दोपहर तीन बजे। और वैसे ही दस, सत्रह, चौबीस और इकतीस जनवरी को आपको मिला इकोनॉमिक सर्वे के चार लाइव क्लास, फिर से वही टाइम तीन बजे। क्लियर है ये? तो ये पूरे के पूरे लाइव सेशन का शेड्यूल है। अब कुछ लोग सोच रहे होंगे चार क्लास में हम लोगों ने इसे क्यों तोड़ा है, तो मैं आपको इस प्रोग्राम के एक्चुअली फीचर्स बताता हूं। सबसे बड़ा फीचर क्या है, जब इसे हमने चार क्लास में तोड़ दिया तो हम कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से चीज़ों को आपको पढ़ा सकते हैं, आपके सामने डील कर सकते हैं। आप मान के चलो कि चाहे मैं छत्तीसगढ़ का करंट कहूं, चाहे आपको इकोनॉमिक सर्वे कहूं, लगभग 12 से 15 घंटे की क्लास होगी आपकी लाइव यूट्यूब पर। और इसमें मैं मानता हूं कि लगभग लगभग मैक्सिमम चीजें क्या हो जाएंगी, कवर हो जाएंगी। इसके बाद क्या होगा, क्लास पूरी तरीके से Bilingual रहने वाली है। अप्रोच हम पूरा का पूरा किस पर बेस्ड रखेंगे, एमसीक्यूज पर। और हम जो क्लास वर्क करेंगे, मतलब बोर्ड पर जो वर्क करेंगे, उसका पीडीएफ भी डाउनलोड किया जा सकेगा, ताकि एन परीक्षा के मौके पर आपको नोट्स बनाकर टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आप वीडियो देखिए, इवन कुछ नोट डाउन करने की जरूरत नहीं है, पूरा का पूरा पीडीएफ जो है आपको एक्सपोर्ट करके हम लोग डाउनलोड करने के लिए दे देंगे। तो ये थी वो इंपॉर्टेंट घोषणा जो मैंने कहा था कि मैं आप सभी के सामने लेकर आऊंगा। ठीक है, चलिए तो अब हम आ जाते हैं सबसे पहले क्वेश्चंस पर, जो कि लास्ट वीडियो में मैंने दिया था। तो पहला क्वेश्चन क्या, हाल ही में मुख्यमंत्री जी ने ओपन एयर म्यूजियम का शुभारंभ कहाँ किया? तो भाई याद होगा सोना खान में किया था। नेक्स्ट जो है बुक थी एक बैक फ्रॉम the brink, ये किसके संरक्षण पर आधारित है? तो ये राजकीय पशु वन भैंसा के संरक्षण पर आधारित है। और इसके बाद मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना के संबंध में क्या है सही कथन? तो गौरव दिवस के आधार पर इस योजना को घोषित किया गया, यस किया गया था। उसके बाद योजना के तहत 100 करोड़ रुपए का प्रावधान है, बिल्कुल है। इस योजना का उद्देश्य निजी भूमि पर वृक्षारोपण को प्रोत्साहन देकर जो काष्ठ आधारित उद्योग है उनको बढ़ावा देना है, तो ये भी बिल्कुल है। मतलब उपरोक्त सभी कथन क्या है, सही है, ऑप्शन सही है, ऑप्शन नंबर डी। चलिए अब इस वीक के इंपॉर्टेंट न्यूज पर आ जाते हैं। सबसे पहले क्या किया है मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल जी ने ट्रॉफी का अनावरण। अब ये ट्रॉफी कौन सी है, तो आपको मैं बता दूं कि 13 तारीख से 29 तारीख जनवरी 2023 में क्या हो रहा है, तो F I H Odisha men's field hockey का वर्ल्ड कप हो रहा है। मतलब मेंस फील्ड हॉकी का वर्ल्ड कप उड़ीसा में हो रहा है, ठीक है कि नहीं। आयोजन तिथि क्या है, तो 13 से 29 जनवरी 2023। आपको बता दूं कि ये फिफ्टींथ एडिशन होगा वर्ल्ड कप का, मेंस फील्ड हॉकी का। चौदहवां जो एडिशन था ना, फोर्टीन्थ वाला, वो भी हुआ था भारत में ही, भुवनेश्वर में ही, और इसका जीता किसने था, तो बेल्जियम ने जीता था। तो फोर्टीन्थ भुवनेश्वर में ही हुआ था, बेल्जियम ने जीता था। इस बार भी उड़ीसा में हो रहा है 13 से 29 तारीख। जो फोर्टीन्थ एडिशन हुआ था ये वर्ष 2018 में हुआ था। कब हुआ था? वर्ष 2018 में, ठीक है कि नहीं। अच्छा, इस बार का आयोजन स्थल क्या है, तो भुवनेश्वर और राउरकेला।
भुवनेश्वर और राउरकेला। पिछले बार भुवनेश्वर था, इस बार क्या है? भुवनेश्वर और राउरकेला। ठीक है कि नहीं? और एक फैक्ट आपको एक्स्ट्रा याद रखना, छत्तीसगढ़ हॉकी जो है इसके अध्यक्ष कौन है? तो श्री फिरोज अंसारी जी। ये क्वेश्चन आपको पूछ सकता है। ठीक है, अब इससे संबंधित चीजें क्या क्या हुई, तो ये जो हॉकी वर्ल्ड कप है इसकी ट्रॉफी कहाँ आई? तो Raipur आई। ठीक है, और मुख्यमंत्री निवास कार्यालय पर एक स्वागत समारोह जो है उसको क्या किया गया? आयोजित किया गया। अब इसके बाद ट्रॉफी निकल कर गई यहां से, तो जहां पर आयोजन स्थल है भुवनेश्वर वहां चली गई। ठीक है भाई, जैसे ही ट्रॉफी हाथ में आई तो मुख्यमंत्री जी ने नारा लगाया क्या? चक दे इंडिया, और इसी के साथ ट्रॉफी को उठाया। तो चक दे इंडिया जो है ये हर भारतीय के मन में एक अभूतपूर्व जगह रखता है। तो कभी भी इंडिया को हम लोग को चीयर अप करना रहता है तो हम लोग चक दे इंडिया का नारा लगाते हैं, फिर चाहे क्रिकेट हो, चाहे फुटबॉल हो, चाहे दुनिया कोई खेल हो। ठीक है, अगला, अब भारत को विश्व विजेता बनने के लिए शुभकामना एक बैनर बना है, उस पर मुख्यमंत्री जी ने क्या किया? हस्ताक्षर भी किया, शुभकामनाएं दी कि भारत इस बार क्या करे, वर्ल्ड कप को जीते। क्लियर है कि नहीं? ठीक है, अब प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से न्यूज क्या-क्या बन सकता है, तो सबसे पहले पूछेगा ये वर्ल्ड कप कहाँ हो रहा है, एक, कब से, दूसरा क्वेश्चन छत्तीसगढ़ हॉकी के अध्यक्ष, कौन सा एडिशन है, पिछली बार कौन सा एडिशन था, पिछले बार कौन जीता था, पिछले बार किस वर्ष में हुआ था। तो ये जितना चीज अलग से लिख के बताया हूं आप लोग को, ये सारा चार पांच क्या है, एमसीक्यू है, जिसको आप लोग को एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से क्या करना है, ध्यान में रखना है। चलिए अब नेक्स्ट आ जाते हैं, क्या हुआ तो अंतरराष्ट्रीय वन मेला। तो ये जो अंतरराष्ट्रीय वन मेला है इसका आयोजन स्थल क्या था? भोपाल, मध्य प्रदेश का कैपिटल। और ये कब से कब तक हुआ है? तो 20 तारीख से लेकर 26 तारीख दिसंबर महीना वर्ष 2022। ठीक है भाई, तो अपने आप में दोनों एमसीक्यू बनता है कि अंतरराष्ट्रीय वन मेला जो है इसका आयोजन कहाँ हुआ, कब से कब तक हुआ। अब प्रमुख बिंदु हमारे लिए क्या है, छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज संघ जो है, समझ में आया कि नहीं, इसको किस वर्ग में, अंतरराज्यीय वर्ग में, और उसमें भी क्या, स्टॉल का जो डिस्प्ले है और विक्रय सेल जो है उसमें उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए क्या मिला है, फर्स्ट प्राइज मिला है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये सीधा आपको प्री में अलग से पूछ सकता है। इसके अलावा अंतरराष्ट्रीय ये जो वन मेला था इसमें हमारा राज्य लघु वनोपज संघ जो है उसके द्वारा क्या किया गया, तो 140 से अधिक उत्पाद जो है उसकी प्रदर्शनी के साथ साथ सेल, डिस्प्ले कम सेल के लिए स्टॉल लगाया गया था। तो डिस्प्ले भी किया गया और साथ में क्या किया गया, सेल भी किया गया। आठ व्यापारी संस्थाओं ने 200 टन कोदो, कुटकी, रागी, हर्रा आदि जो है लघु और साथ में कुछ अन्य लघु वनोपज जो है उसके संदर्भ में चर्चा की और अपनी सहमति भी जताई कि उसको क्या कर सकते हैं, खरीद सकते हैं करके। क्लियर है कि नहीं? प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्या है इसमें? तो प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है कि छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज संघ जो है उसको कौन सा पुरस्कार मिला? प्रथम। किस कैटेगरी में मिला है? अंतर्राज्यीय वर्ग में। क्लियर? तो दो क्वेश्चन ये हो गया। तीसरा पूछेगा कि अंतर्राष्ट्रीय वन मेला जो है इसका आयोजन कब हुआ और कहाँ हुआ। तो ये चार क्वेश्चंस को क्या कर लीजिएगा आप लोग, रेडी कर लीजिएगा। जिस समय की मैं बात करूं उसमें बहुत कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ मुझे मिला नहीं, तो अब सीधा आ जाते हैं किस पे, विविध पे। तो देवर बीजा जानते हो बेमेतरा, तो देवर बीजा का जो कॉलेज है उसका नामकरण श्री शंकराचार्य जी के नाम पर किया जा रहा है। तो ये क्वेश्चन आपको सीधे एमसीक्यू के फॉर्म में पूछ सकता है। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट घोषणा, तो ग्राम पंचायत कुसमी जो है उसको नगर पंचायत बनाया जाएगा। क्या बनाया जाएगा? नगर पंचायत। तो आप लोग मेरे को कमेंट करके बताना कौन-कौन से नए नगर पंचायतों की घोषणा हुई है। ठीक है, तो न्यूज़ तो इतना ही था। अब इसके साथ मैं आपको बता दूं कि इसके बाद का जो संडे आएगा वो रहेगा 8 तारीख। तो 8 तारीख को मेरा वीडियो नहीं आएगा current affairs का। क्यों? क्योंकि 9 तारीख से तो लाइव क्लास चालू है current affairs की। तो उसके बाद हम लोग 9 तारीख से लेके सीधा अपना जो शेड्यूल्ड लाइव क्लास है उसी में current affairs के लिए वीकली मिलेंगे लगातार 4 हफ्तों तक। तो मैं आशा करता हूं कि आप सभी से मेरी मुलाकात लाइव क्लास में होगी। चलिए कुछ क्वेश्चंस हैं इस वीडियो को एंड करने से पहले। वर्तमान में छत्तीसगढ़ हॉकी के अध्यक्ष कौन है, पहला क्वेश्चन। और सेकंड क्वेश्चन क्या है, भोपाल में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय वन मेला, इसमें छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज संघ जो है उसको अंतर्राज्यीय वर्ग में कौन सा पुरस्कार प्राप्त हुआ है। क्लियर है? तो इसी के साथ इस वीडियो को कर देता हूं मैं एंड, और मैं मिलूंगा आपसे अब सीधा लाइव क्लास में। तब तक के लिए thank you and take care.